हेलो फ्रेंड्स गुड मॉर्डिंग मैं आशालाता लिभी निशर से फ्रेंड्स आज हम आप लोगों को दिखाएंगे यह जो कीवी है इसका सीट से कैसे नया पदा बनाना है इसका आज वीडियो करके आप लोगों को हम दिखाएंगे तो देखिए फ्रेंड्स ए जो कीवी यह बहुत अच्छा फ्रूट्स है यह आसानी से इसका सीट से आप उगा सकते हैं तो देखिए फ्रेंज पहले इसको हम काट के अब लोगों को दिखाते हैं तो देखिए यह हार चायगा में ऐसे भी यह प्लांट नहीं मिलता है तो आप लोग घौड में ऐसे लागा सकते है फ्रेंज देखिए इसका यह बोड़ा पूरा सीट से ही नहीं पर तो इस सीट को हम एक से करके ले लेंगे बहुत सीट से फ्रेंज देखिए इसा करके हम ले लेंगे धेरी शारस सीट से इसे राग देंगे इस भीतर में जो है सीट से आप अब लोग को हम दिखाते हैं इस इतना सथे हो जाएगा यह बहुत अच्छा प्लांट है तीन चार साल में ऐसे भी इसका फूटिंग स्टार्ट हो जाएगा तो देखिए फ्रेंज तो आप लोग आसानी से उगा सकते हैं तो यह दिखिए हम सीट सब ले लिया दिखिए तो अभी इंपर राग देंगे और यह देखिए फ्रेंड्स हम एक पॉट लिया और यह पट के ऊपर हम थोड़ा यह जागा में पत्थर उत्तर दे देंगे कि इसे पानी ठीक से नहीं निकलेगा तो शीट से जो बेबी प्लांट निकलेगा उखारा हो जा सकता है तो और हम इंपर मिट्ती लेया फ्रेंड्स यह बर हम् 40% garden soil लिया और 60% compost मिला के इसमें बालू भी है मेरा garden soil में बालू है नहीं तो आप लोग के पास 30% garden soil लिजिए और बालू मिला ये 20% 50% कोई भी compost भर्मी compost या cow dung manure इसमें लिए के इसमें लागाई है अब दिखी फ्रेंट अब यहीं पर हम सीट्स देंगे अब लोग को दिखाते हैं इसका आपडेट कैसे निकलेगा में थोड़ा अभी थोड़ा मीट्टी उपर में डाल देंगे मैस हो गया अभी थोड़ा पानी डालेंगे थोड़ा पानी है इसा करके दीजिए नहीं तो सीट्स अब यह हो जाएगा मीट्टी से इधार उधार चला जाएगा इजने ऐसे स्प्रिंकल कर दीजिए पानी बैसे हो गया आभी हम क्या करें इसमें कोई पेपार डाल देंगे तो इससे क्या होगा खायदा एक गड़म भी रहेगा और इसमें जो पानी है वो मॉस्त रह देखा देंगे और कुछ दिन बाद आप लोगों को दिखा दे तो देखिए फ्रेंट्स एहीं पार हम जो कीवी का सीट्स लागाया तो देखिए इसका रेजल्ट देखिए फ्रेंट्स एक डेर माइना हो गया और देखिए कितना अच्छा सवे हमको प्लांट मिला घृट्स इद visa पूरण हो गया च्छा और है अभी तो अभी और हम जोगोई आलग जाएगा में लागाएंगे फ्रेंट्स अभी बड़ा हो गया थो उसके लिए हमें छोटा छोटा पॉट लेंगे हमें लागांगे पहले हम थोड़ा इसमें पानी देंगे फिर उसके बाद हम इसको उठाएँगे तो देखिए फ्रेंड्स हम नहीं पर पांच को एक ही साथ निकल गया तो आलग जाएगा में हम लगाएंगे थोड़ा साब्दानी से लागाना पोड़े गया बहुत छुटा प्लांट है तो फ्रेंड्स हम पूरा सब छोड़ा पॉठ में लागा लिया अभी थोड़ा पानी डालेंगे अभी हम इसको सेमी सेट पर राक देंगे छे साथ दिन बाद हम इसको धूब में लाएंगे तो अभी बहुत छोटा प्लांट है इसका रूट भी हो सकता है एक दोगो काट गया तो अभी सेमी सेट पर राकना चाहिए फिर कुछ दिन बाद आप लोगों को हम दिखाएंगे तो फ्रेंट्स देखिए मेरा कीवी का पौदा यही पर हम ट्रानस्पर किया जब एक माइना हो गया तो एक माइना के बाद इसका रेजाल देखिए फ्रेंट्स इसका लीप काफी बड़ा हो गया और कुछ दिन बाद और थोड़ा बड़ा जाएगा में हम राखेंगे अभी इसमें भी और कुछ दिन हम राखतेंगे जब देखेंगे जो इसका लीप और थोड़ा बड़ा हो गया तो अब हम और थोड़ा बड़ा पॉट में इसको हम लगाएंगे तो देखे फ्रेंड्स एक क्यूबी को हम दो माइना हो गया एक छोटा पॉट में राख दिया आभी एक बड़ा पॉट में जाएगा तो जोली एक बड़ा पॉट में रिपोटिंग कर देते हैं तो देखें फ्रेंड्स हम यही पर आठ इनची का पॉट लिया तो इस में पहले हम यह कुछ देखे इसको हम बंद कर देंगे तो तब से क्या होगा इसका डीनेक्स सिस्टेम ठीक रहेगा तो देखिए ऐसा कर के हम देंगे फ्रेंड्स इधर भी एक होल है इधर भी बंद कर देंगे तो और एक टो होल है इधर है तो इधर भी हम दे देंगे और थोड़ा छुटा कर देंगे बंद कर दिया और एक टो कॉट में भी ऐसा करेंगे इसका भी दो होल है एक हल हम बंद कर दिया तो तो हर पेड़ बदा जब लगाईएगा उसमें होल ठीक राखिएगा तो यह जो मिट्टी हम मिला रहा है फ्रेंड्स एक गार्डेन स्वाइल है और कीशेन वेस्ट कॉम्पोस्ट है थोड़ा सा हम भार्मी कॉम्पोस्ट मिला या फ्रेंड्स यह मिला के हम राख दिया तो पहले हम मिट्टी भर लेंगे और अभी हम प्लांट को काट देंगे तो क्या होगा इसका रूट्स में ज्यादा कोई यह नहीं होगा तो काट दिया जरसे भी काट देंगे तो एसा ही ठीक है अभी हम मिट्टी दे देंगे अभी जब इससे बड़ा हो जाएगा फिर हम बड़ा कमला में देंगे इसको भी हम मिट्टी भर देंगे इसको भी हम काट देंगे तो फ्रेंट्स ऐसा करके आप लोग बादर से सीट्स लाइए क्यूंकि एक क्यूवी के प्लांट हर जाएगा नहीं मिलता है फ्रेंट्स हम एक पधा लाया नाचरी से वह अच्छा नहीं निकला तो कुछ दिन बाद और खारव हो गया फ्रेंट्स तो आप लोग ऐसा करके लागा सकते हैं फ्रेंट्स तो क्यूवी तो हर जाएगा मिलता है तो आप लोग ऐसा करके लागा यह फ्रेंट्स बहुत अच्छा लाएगा घर में जब अपका प्लांट रेडी हो जाएगा तो बहुत अच्छा लाएगा तो देखिए फ्रेंट्स हम लागा लिया अभी थोड़ा पानी डालेंगे इसके उपर अब लोग ऐसा करके लागा यह तो फ्रेंट्स अभी एक-दो दिन अभी थोड़ा सेमी सेट पर राग दीजे फ्रेंट्स ज्यादा धूप मत लागा यह इसका रूट्स अभी जोल्दी जोल्दी हम उठाया तो शुक जा सकते है तो एसे करके आप लोग दो तिन दिन भी राख सकते है थोड़ा सेमी सेट पर और थोड़ा थोड़ा पानी देते रहिए ज्या